Hello everyone, welcome back to my channel मत अपायर को लागी लिए राइस अगी उच्छू formula based division physics को लागी राज आमीको लागर नाटे काच्छों charge रफ पोर्स को बारे मा So let's start the video So इन्दा पईला आमी charge को बारे मा बुझाओ So charge मा हमीला है चाहिने फर्मूला हाँ So quantization of charge को formula आओ So quantization of charge को लागे रागे So quantization of charge को लागे रागे बारे मा ना राखे इन्दा इलेक्ट्रोन charge इन्दा इलेक्ट्रोन को जहले बारे मा रागे रागे हुनची n time को product हुनचा So Q is the plus minus Ne भनना सक्छों यो भने बाचि-T जारो इंटीजर हो रा e भने पची it is the charge अंद इलेक्ट्रून रसको वैलू उन्छा 1.6 into 10 to the power minus 19 column ठीक्छा सो यो value हमने थावन पड़छा ठीक्छा सो q is equals to plus minus n e हुन्छा रा यो भने को हम्रों इंटीजर वो रा e को ते वेदा हमले क्यों वैलू कोईली पणी चार्ज इंद इलेक्ट्रून मन्दा कम हुना ही सकते ना योग गुरा या धाखनी योग कोईली पणी possible हुना सकते ने यति गुरा भुजी सगे पची अब हमरों चार्ज मारे इलेक्टेट भनकित यह उटाव पंचेप्ट ह यादी हमरों चार्ज रेस्ट मा छावने तेसले जैले पनी इलेक्ट्रीकल फिल्ड जेनरेट गर्छा इलेक्ट्रीकल फिल्ड जेनरेट गर्छा वने इलेक्ट्रीकल फिल्ड अनली जेनरेट गर्छा वने जावा यादी चार्ज यूनिफॉर्म मोशन यहादी as well as magnetic field निकाल चाहे सो जब चार्ज रेस्ट माँ चाहे लेक्रिकल फिल्ड मात रहे हुँँछा रहे यूनिफॉम मोशन माँ चाहे लेक्रिकल फिल्ड निकालने काम गर्चा ठीक्छा एती भुजी चाहे पाछी अब हम्रों की होंचा दाखिरी चार्ज मां हम्रों कसरी कुणे बढ़ी लेक्र चार्ज करना सक्षें चाहर चाहर इनधाक्षण परनागी क्योंट माँने हे और में आई कंटेक्षण ना घ्री इंधा लेक्ट चाहल क्सक्या हुए में आणाकी आई क्याना धक्याजियु अल्योव्दिश्टा में हणक्स फिलिवास्ट मालों आए यूक रौन चानल conductions से ऐसे माँ कि हूँच हनदा? 신पोज हमर्यों यह यह रिन्डूशं चार्ज हो इंडूसिंग चार्ज, बने पछी कुने पनी यादी यह अंचार्ज बढड़ी आँछ हो ने, एसमा की होंछा जयले पनी अपोजीट बने, आपोजीट जूँचा जय तो प्लस को अपोजीट की होंछा नेगेटीब चार्ज डेबलप हुँचा, जयले पनी अपोजीट दुरियोटा चार्ज इंडीुस होंच , बनींपाची पोसिटीव छाओ अन्ये ? इंड्यूस्ट चार्ज की ऊंच ? hypothetical फर्मूलाइं या Victor फ्रेंछ ? Q induced is equals to negative of Q inducing Q inducing 1 minus 1 by epsilon not r यो हमेजा यो formula चाहिए चाहिए यो minus की नो दोनोट गर चाहिए minus लेकी तो गर चाहिए ला किडी the opposite nature of the induced charge induced charge को क्यों चाह पोजिट नेचर हुँचा to that of the inducing charge एती बुजियो अब येश मा हमरो यो भनेगो क्यो E r epsilon not r भनेगो It is our relative permittivity relative, permittivity । हम लेक किये लेपन ही denote गरना सक्छां रो S को लागी हमीला है अब ये तीनोडा condition हों चाहिए तीनोडा condition हों चाहिए यो मेटवंतवशण तीनोडा condition हों चाहिए S को लागी के होंचा हंगी ये उठा condition होंचे हम लो air और vacuum को लागी सो एयर और व्यकम बाचे क्यों चंदाखेरी किये अत्वा एफसनल नॉट आ रिलेटिव पर्मिटिविटी को वैलू उन्च वान ठीचा कंड़क्टर को लागी कंड़क्टर को लागी एसको वैलू उन्च इन्फिनिटी रहा हम्रो इंड़ इंसुलेटर को लागी इंसुलेटर को लागी एसको वैलू उन्च ग्रेटर देन वन तो अब हमिले डिप्रेंट कंडिशन सर को लागी यो वैलू इसमा आले रहे हैं तो यो मेटा चा सो हमिले यो फर्मूला याद राखूं कि दाट इस Q-induced is equals to negative of Q-inducing times 1-1 by epsilon not r येकिछा जबा हमिले Q-induced एसको लागी निकालछा हम्रे यहदी magnitude मातर ली इन्चो एकचाले आमी magnitude मातर ली दालशो बने Q-induced is equals to Q-inducing हुँँचा आवा को लागी 1-1 by 1 भयो रिलेटिव पर्मेटिव वैलू काती हुँचा 1 हुँचा 1-1 जेरो हुँचा निसी 0 ते बार हमिले कि इंडक्शन फेनुमेनन चानाट अकर इन एयर यहाँँचा भननना सक्षों Q-induced is equals to थेरी हमीले Q-inducing लीरा हाँँचा यहs, Q-inducing, magnitude मातर लीरा हाँचा 1-1 by infinity So, anything divided by infinity will be 0, right? Anything divided by 0 gives infinity and anything divided by infinity gives 0 सो अमिले था से यो q-inducing को यता 1-0 हुँँचा सो देर्फोर q-induced will be equal to q-inducing ठीक्छा सो यो value हमिले यानिकालना सक्षों ठीक्छा सो अनिपसी conductor को लाग केक value infinity हुँचा सो केक value infinity हुँचा राखे दी conductor मार जती हमिले current inducing शेन कड़ायाशो ते तीने induced current हुँचा मात्रत यसको opposite nature हुँचा प्लस सबने माइनस माइनस सबने प्लस ठीक्छा अब हमरे इंसुलेटर चुप लागी चो इंसुलेटर को लागी के को value greater than 1 है रा के को value greater than 1 हुँचा क्यों बहला q-induced को value q-induced would be less than q-inducing इंसुलेटर मा क्यों देना जती हमिले inducing current शेन्ट गर्छा हुँचा त्यों भंदा कॉम अमांट माँ एल ले की गर्छा current induced गर्णा सक्छा जती हमिले induced को current उन्छा inducing current जती प्रवाइड गर्छा त्यों एक्स अभने जयाने पनि एक्स को की एन्टैंस ले कंग ने के गर्छा घरी induced कर्णा सक्छा चो इंसुलेटर मा की उन्छा क्यों देना क्यों देना को value is less than that of the q-inducing current Inducing भनिको Charged Body ले दिने हो Induced भने पची Line Uncharged Body ले हो एथी करेंड है So as all आम ले क्ये Conclusion निकालना सक्सों हों धाखेदी As all क्ये Conclusion निकालना सक्सों हों धाखेदी Q-Induced को Value Always Less Than or Equal to Q-Inducing एकदम क्लियर सा? So Q-Induced को Value जोहिले पनी क्यों होंचा? Less Than or Equal to Q-Inducing होंचा अब हम एकदम क्यों आगरों Different Charge Density होरोको Formula आए So Charge Density, Charge को Density ठीक्छा? So S में आमरो 3 नोडा किसीं को Density होंचा? यह उटा हमरो Linear Charge Density Linear Charge Density S को Formula हमरो क्ये होंचा होंचा होंचा? Charge Per Unit Length इसको Formula क्ये होंचा? हमरो Charge Per Unit Length होंचा? Simple Formula आपो एला हमिए D note कर सोंचा हों Lambda आले दोस्तराँ से आमरो Surface Charge Density Surface Charge Density एसला हमिए Sigma ले डिनोड कर सोंचा? एला हमिए एला हमचा Q by A और इस बाट हलका IMPORTENT हुँँचा? एस बाट हमेले क्ये निकाला सक्सा होंचा? यती कम रेडियस तेती बढ़ी तेती बढ़ी Surface Charge Density जती कम रेडियस तेती बढ़ी Surface Charge Density ते बढ़ा Surface Point मा Master Based Point मा क्योंचा? Maximum Surface Charge Density हुँचा Maximum Surface Charge員 Density हुँचा यह आमरो Next Formula आपो िशवेस्ट आपो यादी आमरो सिंपली सार्कलचा बढ़ने सieso सिंपले क्ये रइशान धाहिरी रेडियास यती कम केटी बढ़ी कிंचा सर्फासा देंसिटी हुंचा तकर सर्फेस पोलिम यूट स्कीयूं चैनल्च अम्रों फालियू चाज देंसिटी so volume charge density यहला हमी दिनोट करशा हूं ρो ले ρो इसको परमला आँचा ρो इसको सबले हापामना सक्षा that is q by b q by b so that is charge per unit volume charge per unit area and charge per unit length so यह अम्रो charge density को बारे मा अब आम्रो next सबसे इम्पोर्टेंट that is the columns force columns force यह सबसे इम्पोर्टेंट छा यहले किये भन्छा वन्दाखे री the force of attraction और repulsion और हेना च्कुनेपनी charge मा present भाको the force of attraction और repulsion is directly proportional to the product of the charges and inversely proportional to the distance between them को square so बने पाँचे यह दिन हम्रो F force लागी राचा बने columns force को लागी F force लागी राचा ने यह समा क्योंचे it is directly proportional to charge को product suppose यहां दुटा charge चा यहोटा charge दुबए हम्रो positive charge चा वनेते यह समा क्योंच repulsion सो होंच Q1 Q2 charge चा यह दुटा विच्चको distance हम्रो R भने पसे अवा यह समा force कती लाग चांदा खेरी the columns force is directly proportional to the product of the charges भने ची Q1 Q2 and it is inversely proportional to the distance सब्लाइ थाचा यह direct proportional to Q1 Q2 divided by R square गणना सक्चां यह proportional यह दुटा नुक लागे हमी की आचां Q1 Q2 divided by R square हाल चां ठिक्चा यह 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 क्ये को व्यालू किया उंचा अंदा खेरी 1 divided by 4 pi epsilon not उंच which is equals to 9 into 10 to the power 9 newton meter square per c square उंच सब्लाइ यह को व्यालू उंच सो ते बरह हमीने के को व्यालू 1 divided by 4 pi epsilon not व्यालू किया उंच 9 into 10 to the power 9 newton meter square per column square उंच यह देखरे, epsilon not को व्याज़ु हम्रेए यादवनूपर that is 8.85 into 10 to the power minus 12 minus 12's column square per newton meter square उंच यो हम में बामिली बेलो याओटाखनु पर ठीक्छा हो अप्समीन नॉट फर्मूलाँ थाखनु पर्षा 1 भाग 4 पाई आडाखनु पर्षा dripping आपिर तीक्षा फिक्षा उभाट को ख्लाएक च्वाट को फार्मान की पहरएक तीक्षा हो टो अबम्रो यो वो है आमरो force in air, सबसे हैं, यो आमरो के वो force in air वो, force in air वो, force in air काती हुँछा नाखेरी हामरो हुँछा q1, q2 divided by 4 pi epsilon 0 r square, यहादी हामरो medium मा उन्थे हो ने, force in medium हुँछा हुँछा, q1, q2 divided by 4 pi epsilon epsilon r, times r square हुँछा, तीक्छा, यो वने पाछी, this is the absolute permittivity, यो वो, आमरो relative permittivity यो वो permittivity of the medium, ठीक्छा, so, जबा हमीले, f air divided by f medium गर्छो हुँछा, क्यो बेल, हमरो के आउंछा हुँछा, हमीले, जबा f air divided by f medium गर्छो हुँछा, यो बाल, हमरो के निस्कीन चल राखेरी, epsilon 0 r आउंछा, मात्र के बागी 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 ठाउ ठाउंसे यूट्या हुँच पर्मुला हुँच दिगसा चीह पने चांट रिलेति पर्मिटिवीन科 संट जड़र पम्हें कैंधा से ळासिछ, टीछ सो एती बुज अबा हमी कुरा गर छो कीव नाहिए रहा चो अबा हमी कुरा गर और यो भूजी शकेँ अबा याक क्याहन चा उँचा धुए ओटा चार्ज उँचा बॉने येवटा f1 एता लागने भो यो फोर्स in q1 चार्ज f2 is the force that is applied by the q2 चार्ज यो के उचा अखे एसको लागे हमेले के आखे नाखे नाखे जए पनी फोर्स को भैलू magnitude सेम उन्छा तर एसको direction different भो नाखी सब सेम उन्छा यो को रहा आखे एसमा लागे न्यूटन स्थर्ड लॉप मोशन आखे न्यूटन स्थर्ड लॉप मोशन आखे नाखी नियूटन स्थर्ड लॉप मोशन हुनच पर डिफरेंट्ट् F1 रा F2 को दुवे को यदि magnitude लिंचो बने, magnitude लिंचो बने दुवे को क्यों चान दाखेरी Q1 Q2 divided by 4 pi epsilon naught R2 यदि यो के माली राचा, air और राकम माली राचा बने, ठीक्छा? So magnitude T होंच, direction मातरा फरक होंच, निसे F1 को direction F2 होंदा ठीके उल्टो होंच, opposite direction मा करूंच, F1 राचा ने, F2 राचा, magnitude सेम रहांच, ठीक्छा? So यदि हमेले बुजी चक्यों योब हमरो columns force को बारे मा, अब हमरो columns force थैंके होंच, mass मा dependent हो दहीना, ठीक्छा? So कुणेपनी particle थैं, कुणेपनी particle थैंके होंच, आमरो columns force को पुरा गरों, columns force थैंके होंच, योचा कहिले पनी particle को mass मा dependent हो दहीना, ठीक्छा? योख रहाया राखने, अब किये चेंग डिपेंडेंट होंच, particle को mass मा किये चेंग डिपेंडेंट होंच, बने हमी यह आवडों बुच्छों, जस्तो force बने को M into A हो, अब acceleration हमी निकाल थैंके F by M होंच, ठीक्छा? यदि आमी force ला, आमी constant मान दिन छो बने, force constant मान दिन छो बने, A is inversely proportional to mass, acceleration बने को change in velocity divided by time टेकन हो, यह आमी इले लेखना सक्छों के, V by T is inversely proportional to M, ठीक्छा? यदि आमी time पनी constant मान दिन छो बने, time पनी constant मान दिन छो बने, V is inversely proportional to M, बने पची inverse relation सो बने, that means V2 by V1 को value के होंच, M1 by M2 होंच, यो की बामरो inverse relation बो, यह पार्टा हमी लेखके conclusion निकाना सक्छा होंदा थे, the speed of the charge, अचा, speed of the particle is only dependent upon the mass of the particle, अने को mass जती भारी, mass जती भारी, तेती कम velocity मान ट्रावल गरना सक्छा, तो simply बुझना सक्छा, चा, so particle को mass, मान dependent हुने, factor के रहे चा, तेसको speed, यह मात्रा factor dependent हुनच, charge force अच्छ, अच् independent of the particle mass, यह खुरा हमी ले भुझना सक्छा, नेक्स्ट आमी कुरा गर्छा हुन, column force को unit है, so हमी ले था चार्ज को unit की हुनच, charge को unit हुनच, charge को unit हुनच, कुलम, है, so एला हमी SI unit बनच, एसको CGS unit चे या दाखनु पर्छा, CGS unit of charge is, charge को की हुनच, stat column हुनच, stat column हुनच, अथ हुनच, एला हमी बनच, ESU that is electrostatic unit, एसमा आम ले इसको value या दाखनु पर्छा, बने सि यह उटा, one column charge is equals to 3 into 10 to the power 9, stat column, एसा, so stat column हुनच, यह खुरा हम ले या दाखने, one column is equals to 3 into 10 to the power 9, stat column, एसा, यह खुरा हम ले या दाखनु परे, charge को unit column, that is CGS, कर एसा unit, CGS unit हो दे बने, stat column हर, electrostatic unit, one column charge is equals to 3 into 10 to the power 9, stat column, अब यह आम ले कियोंच, नखेरी, column को हमिले, एवटा column charge मा कती electron present हुनच, एसा, that is 6.25 into 10 to the power 18 electrons हुनच, यह पनी value या दाखनु पर्छा, one column charge मा कती electrons present हुनच, यह पनी repeated time है सोधेको च, एसमा हुनच, 6.25 into 10 to the power 18 electrons हुनच, एसा, 6.25 into 10 to the power 18 electrons ह नखेरी, नेक्स्त हमले सोधना सकने बने को सबसे important के छाँ अदा किरी, यह, तो यह हमले सोधना सक्षा, एसमा relation between, relation between different forces, यह को हमले सोधना सक्षा, एसमा के सोच अदा किरी, जस्तो हमले यहां relation याद राखनू फोर्च को को बिचा अदा किरी, FG and FC, this is the gravitational force, यह अने का हम ठीक्छा, सोधना सक्षा, यह, दुटा को relation on the basis of different particles, यह अदी हमी proton रो proton लिदाश हो, proton रो proton लिदाश हो अदे धुटा पार्टिकल्स को बिच्चा मा, gravitational force कती हुँचा, रो columns force कती हुँचा, तेसको ratio कती हुँचा, तेसको रेशियो कती हुँचा, तेसको रेशियो रेशियो 10 to the power minus 36 यह खुँचा, नेक्स हम्रो proton अने electron बिच्चा मा यह एदि इंटाक्शन गोर्हाल इने,案़ी धाइफ G by F C गो रेशियो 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 हुचा, 10 to the power minus 39 यह खुटै, थाट्चा, हम्रो electron रए electron को बिच्चा मा हुचे, F G by F C रेशियो रेशियोष ne, that is 10 to the power minus 42, यो गोखने, ठीक्छा? So, yes, relationship between different forces, हरु यार दाखनों परचा ग्राविटा फोर्स, ग्राविटेशनल पोर्स और को बिच्छा मा relation, proton-proton particle ये इंट्रेक्शन भाराश होने Fg by Fc को राश होंचा 10 to the power minus 36, proton-electron बिच्छा माराश होने Fg by Fc को राश होंचा 10 to the power minus 39, electron-electron को बिच्छा माराश होने Fc by Fc Fg by Fc को राश होंचा 10 to the power minus 42, रहनी सावले थाचा दाट, nuclear force हबसे पारफुल हुनचा को बने को राश होंदा, columns force बने वह सब से least when in पशी, gravitational force, columns force may bew्य थिट्राक्टिव, may be Attractive or repulsive attractive पनी उने सक्छा, repulsive पनी होने सक्छा, तारा हमरो gravitational force is always attractive भी थ्रेक्टिव, ठिक्छा, और यो कौर हमी रहनीपनी यादा nAY को कनो बन्ले पड़ माराश हो ह fish प्रिश्टनल प्रिश्ट जय ले पन एट्राक्टिव उन्छ तरह कोलम्स फर्स हैं मेभी एट्राक्टिव मेभी प्रिपल्सिव यति आमीले बुजयों नेक्स्ट अपा आमी डिफ्रेंट कंडिशन्स हर्ग बारे मां कुरा गरछों सब्रिश्ट पहिला जपोज हमीले जय दे पन के लिंचो दू योटा चार्ज दिंचो सपोज q1 र q2 चार्ज हा देशको बिच्चामाँ डिस्टेंस आर छ बने यदि हमीले युटाको डिस्टेंस को बिच्चामाई युटा मेडियों राक दिंग जसको डियालेक्टि कंस्टेंट किये छा ठीक्छा चो क्यों पेला फोर्स मां के चेंड आंचाना फोर्स को फर्मूला आंचा एफ फीजी कॉल्स्टो एफ फीजी कॉल्स्टो कथी उन्चामाँ राखेर हम्रों q1 q2 डिवाइड बाइड q2 q3 Ņ चामाँ छोटी यो डिकगहा इसाथेक्णा widget i.प Ćखे डिवाट एक बाइड आमुरों फर्मूला भूड करो आखे आमू मूरों q2 डियाटा 8 इसाथेक्षेक्ट और को चोटी यो आमरो केछ भानदा खेरी मेडियम माहा हा. योबेला एवदूटा को बिच्चा को डिस्टेंस आर नट मानो, योबेला एवदूटा को डिस्टेंस हमिं आर यम मानो. ठेक्षा, र, S मा फोर्स सपोज हमी लागी राचा F air रे बनो, S मा लागी राचा F medium अब हमले क्ये condition दियो बना किरी, find the relation between R0 and Rm बने पच्छी distance between the charges in air and the distance between the charges in medium यो दूटाको बिच्चे मा रिलेशन निकालना बने, if, हूँ condition मा यदी हमरो F air र F medium लाइक्पवल बनो बनो बने, बने पच्छी F air र F medium को बहलू सेम बनो बने, यो दूटाको बिच्चे मा रिलेशन कती हुँँचा निसोल चा, त्योबला याद दाखनो पर छे, यो दूट is equal to root over k times r क्यों, खिक्चा, है, so यो ती हमले याद दाखना सक्छो, यो इसको ट्रिक्स हो simple, किना हम दाखने, हमले की निकाल लाइते हो, F air divided by F medium is equal to k by 1, yes, so F air मा हमरो के चा, F air को r0 को square, और इसको F medium को rm को square is equal to k लेखना सक्छो, रहिया हम जो हमलो, r0 divided by rm is equal to root over k, खिक् सक्छो, अर्थवा rm को value के लेखना सक्छो, r0 divided by root over k लेखना सक्छो, so yes, यो value अरो हमले याद राखना परेओ, अब नेक्स्ट एती बुजी सके यो फर्मूला आरो याद गरने, अब आमरो next के याद राखना परसां, दाकिर सपोज हमिला योटा चार्ज देखोँछा q, यहाद हमिले divide गरने, divide into parts, एसर ही divide गरने की, दो जुँन divide गरेको parts, यहाट एक्यू छा, एला हमिले सपोज दो जुँन पर्ट में डिवाइद गरेशा q under q2 मा, यो condition के दिरासां दाकिरी, त्यो दुँटा चार्ज को बिच्चमा, जुन divide भरा, आको दुँटा चार्ज त् यो equal parts तो division कती उनुपर्षान दाखिरी equally divided q by 2 रा q by 2 मा हुन पर्षा यदि हमले condition देआचा force maximum चाईयो भने force maximum चाईयो भने हमरो के हुनचा दाखिरी तो charge equal parts मां divide हुनचा तो charge equal parts मां divide हुनचा भने तो द्विटा को बिच्चामा जुन आको force जुन आको charge तो द्विटा को बिच्चामा भने columns force जैले पनी maximum हुनचा यो भूजो यो योटा याद दाखनू पर्षा और को के याद दाखनू पर्षान दाखिर सपोज हमले के condition दी सग्यो हमिले के बने मां दाखिर सपोज योटा कुने चार्चा Q1 ॹाइञ यो में मेदा मैं दाखिरा Q1 चार्चगह योटा एogen फरे kya q2 चार्चगह यो जिद को दिविटाला ने कॉंटयक्त का दखनो कांटयक्त क मा ला प्रेट पक का दखन कमा अभो कंटयक्त कको बंच नो सबस्धे एच produit आमी ए भनने चार्ट चा ब बनने चार्ट यहां कंटाक्ट माले आयों अनि एले आवसेपरेट गरों जो a मा आवस कथी चार्ट च रद बाश बनी याता है s मा q1 छ शपश q2 यहां कंटाक्ट मा गयो भने अब इच मा कथी च सपश qa बनो S मा present हुँँच है कै को चार्ज अपोजिट छो ने सिंप्ली कि आधी रे चार्ज अपोजिट गर देने q1-q2 by 2 उन्च अवह यो फर्मूला को केस मा ठीक्छा चो एती हमिले भुजियों हमरो नेक्स सबसे इंपोर्टेंट कॉंडिशन के छ अंदा खेरी एसमा हमले शोतना सकने होनेको यहोटा ट और सुफियाटले ट्यांगले की आथांगल धा मतीन हेती रह एकोल्त चार्ज परिजैन्ट से इकोल्त चार्ज सब हाई्णा साब हैलो को उणार प्र हकोज कोम्पोनेंट शहिं अब होको अब शायत sector मैं कोक्ट पोएट योंग स Ub 0,1 अब शायिंद सब्लिद पाईलेंस्द कि नहीं दाखेरी यो अनुद मा लागी राचा वनी प्लस कर रिपल्शन तो एल ले देखाको सपोज आमरो F1 ला मानो वहने S बाटा पनी रिपल्शन शो हो वे राचा B ले C ला रिपल्शन गटाचा तो S बाटा आको F2 मानो वह रिपल्शन शोब्हरो सपोज F' को सपोज T सामरो F1 0 M सपोज T ना सबस्तल में है फ़िल्शन अ पहल्शन रिपल्शन bows P2 के रिपल्शन स्प delivery q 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 सेम नहीं छा बने सी q square divided by 4 pi epsilon naught in to l square छा हामि क्ये मानो नाखिर दुबैला f मान्दियूं कि नाखिर दुबै को यहाँ नाखिर दुबै को यहाँ रहाँ छा इसको हैलो आमि क्ये मान्दियूं छो f मान्दियूं अब आमि रिजल्ट एन निकालो सो रिजल्ट एन क्यों f मैसो f मैसी फर्मूला के था मलें a square plus b square plus 2a into b cos theta theta को यहाँ वहाँ पसी क्यों चो दिस्टेंस बिटू तू forces theta को वहाँ क्यों distance बिटू तू forces का की चा 60 so 60 degrees हो कि नानी योपन 60 योपन 60 यो सिक्स्टी डिगरी चा अब यहाँ चा आमिरो root over 2f square plus योपन आमिरो root over 2f square into cos 60 बने ची 1 by 2 यो यो क्यांचल वो root over 3 times f मुंच और यो f बने पसे आमिरो क्यों f1 औ f2 को वहाँ चा एक्वाल यू हुंच तो f को वहाँ यही हो ठीक्छा इती clear चा रिजय तो रिजय टेंड t square रिजय टेंड योद़ी डायरेक्ली निकालों छा नानी योदी आमिरो एकिलार्डार्ड टेंगल देखो थो ती इन्टे रिजय चार्ज सेम छ और योव वहला आमिरो चार्ज हुन्दा इनियरों चाई एउटा एक्लिब्रियम स्टेट मा बसता हूँ पने पछी यो चार्ज अरू आखनो पोजीस्टन बाटा हल्ली दे हल्ली देना बने छी नेट फोर्स इनियरों मा कसे मा पनी कुने फोर्से लाग देना चो त्यों अबला सब्फोज हामी Q प्लस या चार्ज राखे राचा चार्ज यह में ब्लस यह ली रहाच हां मामें पर ये सहरी बसनो परे। सेंटोर्ड हमले math में पड़ा इन्च यादी सको side equal agora को side L अपने संटोरोड के side S को side L divided by root over 3 तब सब्सक्राइब दिखाए लेको अब समाँ हम हमी बुझाँ यह चार्ज ले इसमा पर यहोटा force देखाऊँच सपोज त्यों फोर्स ले आमी के मानो F3 मानो अब जब यहां सेंटर मा कुण योटा चार्ज राखनू छवने तेले देखाऊने यो C पोइंट मा प्रिजेंट भागो चार्ज लाए देखाऊने सपोज F3 मानो फ्री कथी उन्छा अब आमरो F3 कथी उन्छा दाखरी Q इंटू Q डिवाइद भाइ 4P EPSONAL NOT टामस डिस्टेंस को स्कार्ज अमरो के चार्ज एल डिवाइद भाइद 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 क्यू ब्रूट को क्यू रूट 3 स्कार्रूट अब अब यहां स्कार्ज आमिले Q Q अब भाइद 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 कुने फोर्स ना लगाऊने इकलिब्रियम मेंटेन करने हो भने F net force will be 0 यो condition अब हामी यो condition मां सब को भैलू आलो रा Q को भैलू निकालो ठीक्छा सो अब के मेटों हां दाखरी सबस्यों मेट गिए अब यहां मेट देश हो अब यहां लेखाऊं दाखरी F' भने पसी root over 3 times F3 निकाले को भरकर F3 को भैलू यह चा दाट इस 3 QQ divided by 4 pi epsilon not into L square is गस्टो 0 सो cube root of 3 F को कुने भैलू राख देऊं नहीं सो योटा हमी 3 QQ divided by 4 pi epsilon not into L square राखें योटा ले निगेटिव बरह उता राख दें सो दाट इस Q square divided by 4 pi epsilon not into L square Q square Q cancel L square L square cancel 4 pi epsilon not 4 pi epsilon not cancel सो अब यह स्मा हमीं पूदा हूं सो अब यह स्मा हमीं के गश्मा राखें रहा अब क्यू को यह निकाल राख क्यू बने पसी निकेटिव आफू बर 3 by 3 times Q अईसा क्यों आव यह स्माल माति यहां क्यूब रूट म्ल्टिप्लाय गर्थे चामाने ुब रूट बर 3 तौल माति हमने आफ्यां क्यूब लुट3 हैं इसकार रूट रूट अफू फृट्प्लाय गर्ए चार्ज हालनु पर्छ नेगेटिव उफ q divided by root over 3 चार्ज हालनु पर्छ तू मेंटेन एक्किलिब्रियम कंडिशन चार्ज हालनु पर्छ तू मेंटेन एक्किलिब्रियम स्टेट तू मेंटेन एक्किलिब्रियम स्टेट् एक्किलिब्रियम स्टेट्रियम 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 स्ट प्लस Q, प्लस Q, प्लस Q, प्लस Q छा ठीक्छा, सब मां आमीले फर्मुला निकाला सक्छा अगा, अब है एस मां मत के मात्रा बदीन छोंदाखी सेंटर को यो कती लेंद हुँँच, सफोर यहला है आमीले R मानो बने, अथा L मानो, L मानो अथा R मानो जे बने, यो जुन हम्रो distance, यो कती हुँँच, अने सोदे होने चे, L divided by root over 2, बाकी सब ही तकाईले अगिके प्रोसेस युज़ गारा, गणा सक्मा हुँच, एस मा जुन center मा कती चार्ज आनो पर सा बने, सोदे होने चे, center मा कती चार्ज आनो पर सा, negative of q by 4, 1 plus 2 root over 2, यो value हमले याद राखने, center of square मा कती चार्ज आनो पर सा, 2 maintain the equilibrium बने, q is equals to negative of q by 4, 1 plus 2 root over 2, यो हम्रो एकुलाटर टेंगल मा कती उन पर सा, negative of q divided by q square root of 3, यो हम्रो formula याद राखनो प पर ने कुरा आरू बहन दा, सपोज हम्रों दुविटा चार्ज चार्ज, येता पटे हमले plus q दिरा छो, येता पटी पनी plus q दिरा छो, यो दुविटा को बिच्चा मा टिस्टेंस सपोज हम्रों टोटल आर छा, center मा कुले योटा चार्ज आनो सपोज हम्रों प्लोस q, small q, center बने, पर सबोज एता पटी x थे होने, एता पटी x दून चा, अब हमिले के सोदे होना, यो center मा पती चार्ज होनू पर छा, कती चार्ज होनू पर छा, कती चार्ज होनू पर छा, to maintain the equilibrium, सो maintain the equilibrium को लागी, यो दूइटा को बिच्चा मा, present बने, चार्ज को वालू होनू पर छा, q is equals to minus of q by 4, एक को ट्रिक सींपल छा, यदि हमीले, इस तो खालगो पर छिशन शोलाया छाने, सपोज, a-rab point, इस तो खालगो को पर छिशन देखो छा, वने, दूइटा चार्ज को बिच्चा मा, यो टा चार्ज, सेंटर मा, यो टा चार्ज, त्योस मा, कती चार्ज होनू पर छा, to maintain the equilibrium क चलिया चोने, ट्रिक के चाने, सपोज यदि यहाँ positive positive, डुबाही चार्ज पोजेटिव छा बने, तो बेला हमी यो बिच्चा को चार्ज के लिए चो, negative, डिवाइड़ बाइ 4, यदि हमीरो डुबाही चार्ज नेगेटीव, negative छा बने, center को चुन Q उन्चा, तेले यहाँ क्त करण बचन Physics सब्सकreders अबंद और जारी सब्सक्स उपोज मारा गों सब्सक्राइह सपोले सपोल्टि मारे बंबच से करके लिसेंट बड़ पर सेंयुक्ति है साथ daring क्यों किवी राखिल बने कि अमें दे फो ना सकने इच्डोल हरा कुछ भाफ चार्ज हो लु़्स प्रोम स्ठील मतिक्ट अगेव त 19 I वल राखने मंतुंने खम देहां है hiking निकाल अग्र में राखने मता Q2 चार्ज को बिच्चे मां total distance कती चा, divided by 1 plus minus root over Q2 divided by Q1 Q2 हने पाछे हमले क्यों लोवर चार्ज divided by higher चार्ज, यो plus minus क्यों चा? प्लस Q बेला दिने जब लाइक चार्ज चा, लाइक चार्ज हने पाछी दूबे positive की दूबे negative चा बने So, unlike charges को बेला यहां मी minus sign दिएर यो formula यूज़गरने, like charges को बेला plus sign दियेर यो formula यूज़गरने That is distance of the charge from higher charge, so यो charge को higher charge बाथो कटी distance है, यो x निकालना सोधितधा होने x is equal to total distance कती चा, सो पर यहा वाजर चाये प्लस आणने लाइकचर्ज को भैल्ला माइनस आणने न्लाइकचर्ज को भैल्ला तो योपणि भूजा आम झ ciao झार्ज अम धाथ चार्ज दियो भने F air by F रेशियो F medium को रेशियो कती उन्च के इस्टु 1 यहादी हमिला constant potential दियो भने constant potential दियो भने यहाँ यहाद राखने F air by F medium कती उन्च बनना गेरी 1 इस्टु K सो यह दुटा को यहाद राखनों परें ठीक्छा सो F air by F medium को रेशियो जब हमिले constant चार्ज लिंचाओं त्यो भेला K इस्टु 1 जब हमिले constant potential लिंचाओं त्यो भेला 1 इस्टु K ठीक्छा सो यह भो हमरो यह थी बनी δुटा स्फेर लिंचाओं त्यो इसको हमिले contact माली दाखेरी कती निकाल लिए भने चाहते q1 प्लस q2 divided by 2 यह थी चार्ज सेम छा भने जह यह भने को आमेरो क्यों चार्ज क्यों चार्ज निकाले आले क्यों शापोज आम यहाँ एस्फेर छा B Sphere छा, ठीक्छा, S को रेडियोस A छा, S को रेडियोस B छा, ठीक्छा, सो अब क्यों वने वन्दा थे रिक कती चार्ज रिमेनिंग छा वने निकालना सोधे वने, रिमेनिंग चार्ज कती छा वने रो सोधे वने, रिमेनिंग चार्ज कती छा, भने रा सोदे बने, कुने मा, सबोज A मा, Q रिमेनिंग इन A बने सोदे बने चाहिए, एसमा आमरो फर्मूला उंचा, Q net चार्ज, Q net ते शार निकाल दा सकींचा, multiply by, सबोज S मा, plus Q1 थे, plus Q2 थे बने, Q net कती उंचा, एथी उंचा, यदि यहां माइनस उंते होने, Q1 माइनस Q2 divided by 2, सिंपल सा, सो Q net इन्टू हामिले के गरने, आपनू रेडियस, on radius divided by on plus others radius, सो सबोज यदि हामिले A को लागे Q रिमेनिंग निकाल दा सा होने, Q net को कती होने, Q1 plus Q2 divided by 2, multiply by ons radius कती चा, आपनू radius सा A, और आपनू radius प्लस और दा को radius B, ठीक्सा, यदि सेम तिम लागे Q रिमेनिंग अफ, B दिन्थे होने Q net, टाइमस कती होने, B divided by A plus B होने, सो यदि यो फर्मूला पन्नी नव बिर सिने, यो फर्मूला आगो, याज, हमजे चार्ज को माँ चाहिने फर्मूला आड़ छा, तो सब दाया हो जस्तो छा, आज़ो को लागे यतिने गाईज, यदि तपाइला यो फर्मूला सीरीज मा, महीले कुने इंप्रूब्मेंट गरनू छाने, आज़ो को वीडियो येर, कुने तपाइला यो वीडियो गाटा कुने इंप्रूब्मेंट चाहिन छा बने, याज़ो को फर्मूला मात्र भन दीनू, कुने चाहिन बन दीनू, अर्था कांसेप्ट पने आड़न गर दीनू, और चे बड़ी कांसेप्ट दियर गरनू, ट्योल तपाइले पने इंप्रूब्मेंट चाहिन छाने, लेत मेनो न्यून गर्मेट सक्षिण, आज़ो को लिए द देनि मयाज, वीडियो चाहिन बाइट, चैनल मला नचाहिन बाइट, याज़९ को लागए, ग्ज़ुआ डश्यां आश्यां को लागी,